हेलो फ्रेंज, आज मैं आपको 2017 की हॉट समर नाइट्स एक क्राइम ड्राम मुवी एक्स्पेन करने माला हूँ एक टिनेज लड का ड्रग सेल करने लग जाता है बर प्रॉल्लम तब आती है जब उसकी ग्रेट बढ़ती जाती है आज के हमारी जो मुवी है ये एक true story पर based है मुवी की city 90's की है इसका music, oral environment इसे one of the best movies बनाता है अगर आपको इस मुवी की link चाहिए तो इंस्टाग्राम पर आकर आप मुझसे ले सकते हो इस्टाग्राम की link मेंने description में डाल दी है जो चले इस मुवी को explaining करना start करते है मुवी start होती है और हमारा main character जिसका नाम है Daniel ये बहुत ही तेज गाड़ी चला रहा है रात का समाई था और उसके sight से आने वाली गाड़ी उसे दिखी नहीं उसका excellent हो जाता है इसके बाद ये story three months before के event से start होती है समर आ चुका था फिर भी Daniel बहुत ही दुखी था उसके father की अभी अभी date हुई थी मदर आज cemetery जा रही थी Daniel अपने room में depressed वेटा था उसकी mother ने उसे समझाने की कोशिश की कि पुरा summer तुमारा ऐसा ही जा रहा है उसके मदर चाहती है कि Daniel move on करे पर वो करने के लिए ready नहीं है मदर फादर की grave को visit कर रहे है तो इसे भी लेकर जाना चाहती है Daniel की dad एक perfect आदमी थे एक अच्छे dad, एक अच्छे husband और सब लोग से पसंद करते थे अपनी country को भी उन्होंने सर्व किया था फादर की जाने के बाद Daniel बहुत ही disturbed हो गया उसके फादर ने उसे बहुत सारी music records लाकर दियो है थे उसे लगा कि अगर वो move on करना चाहता है तो इस सब records को उसे जला देना है उसने कि आपर पुरे घर को आग लग गए Daniel की मदर उसको psychologist के बास लेकर गए psychologist ने का कि Daniel को बहुत ही help की जरूरत है इसलिए उसने इस सब किया था जब मदर और Daniel दोनों फादर की ग्रियों को विजिट करने के लिए आते तब मदर गए थी है कि ये पुरा समर तुम तुमारे एंड के साथ गुजारने वाले हो Daniel को ये पसंद नहीं आया मदर ने का कि तुम्हें भी तुमारे फादर जैसा बनना चाहिए एक अच्छा आत्मे डैनियल को बनना चाहिए इसके बाद हमें डैनियल के एंड का टाउन दिखाया जाता है इस टाउन में समर सबसे ज़्यादा होट हुआ करता था बड़े-बड़े सिटीज में रहने वाले लोगों ने यहाँ पर प्रॉपर्टीज बाय करके रखी थी जब भी समर आता था तो सब लोग यही आ जाते थे सीशोर पर बहुत सारे मज़े चलते थे टाउन का नाम केप कॉट था इन 1991 की बात है इस टाउन के लोगों की दो कैटिकरिस थी जो यहाँ के लोकल थे और कुछ रिच लोग जो अपनी सीटी से यहाँ आते थे डैनियल इन दोनों से कोई भी नहीं था एक दिन टाउन में पार्टी चल रही थी उसी पार्टी में डैनियल पहुचा उस पार्टी में भी उसे आउट अप दो प्लेस लगा वो बहरा गया और वहाँ पर उसने हंटर को देखा हंटर हमारा और एक मेन कैरिक्टर है नॉवेल्स में टीन मूविज में जिस तरह से अलफा मेल दिखाया जाते है उसी तरह से हंटर है टाउन में भी उससे सब लोग वही समझते है देखने में हंटर रीच लगता है तो उसके बारे में और भी इंफोर्मेशन दी जाती है जो अमेर लोग इस टाउन में समर के लिए आते है उन्हें हाई होना बहुत है अच्छा लगता है जनरली यह सब लोग वीड समोक करते है इनका सबला है हंटर ही है हंटर एक आटो सर्विस में काम करकर वह इस सब लोग को सेल करता है हंटर के बारे में बहुत सबी रूमर्स भी है वह एक प्लेबॉय है उसने एक आदमी को मार डाला था इस तरह के अजीवजीब बाते उसके पीछे की जाती है हंटर इस टाउन का बहुत इंपोर्टन पार्ट है पर सब लोग इसे इग्नोर कर देते है डैनियल ने टाउन में एक समर जॉब ले लिया है एक दिन हंटर उसके पास आता है और उसका वीड उसे चुपाने के लिए गयता है वहाँ पर पुलीस आ रहे थे डैनियल अपने कैश काउंटर में उसे चुपा देता है डैनियल ने हंटर को हेल्प की तो हंटर डैनियल को हाई होने के लिए इन्वाइट करता है एक पार्टी में डैनियल ने हंटर के साथ पहली बार नशी किये और उसके बाद ये दोनों फ्रेंड्स बन गए एक दिन ओपन पार्किंग ठेटर में डैनियल मुवी देख रहा था उसके सामने एक कपल की गाड़ी थी जिनका जगड़ा हो रहा था कपल में से लड़की काड़ी से बाहर निकले और डैनियल के कार में आकर बेट गए ये हमारी और एक में गारेक्टर है जिसका नाम है काईला काईला ने डैनियल सिखा कि चलो यहां से चलते हैं कायला एक बहुती ब्यूटिफुल करल है टाउन में सब लड़के उसके प्यार में है उसके बीचे वो इतने बागल है कि उसका जुटा गम भी खाने के लिए रेडी है फिर से हम सीन की तरफ मुड़ते कायला को मनाने के लिए उसका बॉइफ्रेंड कार तकाता है पर कायला डैनियल को कहीती है कि जल्दी से आचलो क्या तुम्हे समझ में ने आया डैनियल फिर कार निकाल लेता है डैनियल कायला के साथ बहुत ही नर्वस है उसे क्या बात करने है कुछ भी समझ में नहीं आता उसे देखकर सिर्फ हो स्माईल करता है काईला भी देखकर हसने लग जाती है उसे वो बहुती unfunny awkward joke सुनाता है काईला भी इस वर बहुत हस्ती है वो उसे उसके घर drop करता है जाते जाते काईला डैनियल का नाम पूछती है, काईला आगे जा रही थी तो डैनियल भी चिला कर उसका नाम पूछ लेता है, काईला डैनियल को उसका नाम नहीं बता दिये, डैनियल को काईला बहुत ही पसंद आई थी, जब वो दूसरे दिन हंटर के साथ बीच पर बेठा नहीं है, Hunter पोछता है कि वो रहती कहा थी, Daniel जब उसे बताता है तो Hunter figure out करता है और उसे कहता है कि वो मेरी sister ही थी, Hunter और Kayla की अब अच्छी relationship नहीं है, Kayla जल्दी से इस town से दूर जाना चाहती है, Hunter Daniel को कहता है कि उसके बारे में सोचना भी मत, Daniel भी इसके लिए मान जाता है, Hunter के सा से कमाने है, Hunter भी इसके लिए मान जाता है, और Daniel को सब कुछ सिखाता है, Daniel अब थोड़ा बहुत सेल करने लग चुका है, तो एक दिन चब वेटे हुए होते हैं, तो Daniel कहता है कि हमें और भी सेल करना चाहिए, इनमें हमें सबसे ज़्यादा प्रॉफिट होता है, यह नहीं ज से बात की, और उसे इंडारिकली वो बता कर चले गए, कि अगर वो इसी तरह से सब कुछ काम करता रहा, तो बहुत ही गलत जगा पर वो पहुँचाएगा, उसका एंड सही नहीं होगा, इस क्लोज इंकाउंटर के बाद Daniel बहुत ही डर गया, उसने Hunter से बात की और कहा कि पकड़ नहीं सकता, थोड़े दिन सब कुछ सही चलता है, तो डैनियल फिर से Hunter से कहता है, कि हमें और भी कुछ बड़ा करना चाहिए, और वो परसनली थोड़ा थोड़ा वीड सेल करते हैं, पर उन्हें और एक बड़ी टीम चाहिए, और भी उन्हें बड़ा सप्लाई चा तो डैनियल भी उसके पास पहुचा, उससे उसने बात की और कुछ वीड मांगा, सप्लाईर को लगा कि उससे सिर्फ स्मॉल अमौन में चाहिए होगा, पर डैनियल ने जब कहा कि उसे पूरी बैक चाहिए, तो इस सप्लाईर बहुत ही ज़ादा चिड़ गया, उसे लगा क कि डैनियल पुलिस के लिए काम करता है, यह सप्लाईर डैनियल को मारने ही वाला था, पर उसे सेव करने के लिए हंटर भाँ पहुच गया, सप्लाईर को हंटर ने इंजूर कर दिया, इसके बाद हम देखते हैं कि डैनियल और कायला फिर से एक शौप में मिलते हैं, कायला टेस्ट करकर फिर से वापस दे देती है, अब वह वहाँ से जा रही है, तो डैनियल कहता है कि संडे को फायर वक्स है, या तुम वहाँ जाने वाली हो, कायला गहती है कि शाहिद जाओंगे, और वहाँ से वह चली जाती है, नेक सिन में में देखते हैं कि डैनियल जब घर उसे रोक लिया, जबर्दस्ति उसे उठा कर वो लेकर गए, इस भायन में हंटर भी था, डैनियल और हंटर को वो एक डैनियल पर लेकर जाते हैं, जिन लोगों ने इन्हें उठवाया है, ये गैंग के लिए वीड सप्लाय का काम करते हैं, जब हंटर ने सप्लायर को मारा, तब उनकी नजर में ये आ गए, गैंग के आदमियों में एक का नाम डेक्स है, डेक्स इन से कहता है कि जो भी वीड तुमें लगेगा, ये सब हम तुमें सप्लाय करेंगे, ये इन दोनों के लिए वेस्ट है, क्योंकि इन्हें तरह कम प्राइज में मिलेगा, और ये अच् टाइम में ही वो 5 पॉंड्स मांग लेता है, इतना कभी भी उन्होंने हैंडल नहीं किया था, अंडर डड़ता है कि हम इतना कैसा सेल करेंगे, डेनल बोलता है कि मेरे पासी प्लान है, एक्चल में डेनियल का एक थोड़ा सा क्रेजी कजन था, वो खुद नशेडी था, तो पॉबलिक में और भी डिमांड बढ़ता जाता है, और इस सप्लाइ करते रहते हैं, अब संड्य आता है, यह फायर वक्स का दिन है, कैला यह देखने आने वाली थी, डेनियल भी यहाँ पोचता है, कैला को स्टोर में एक पाउडर नहीं मिल रही थी, डेनियल यह उसके लि साथ से वो मार भी खाता है, निकसिन में हम देखते हैं, कुछ लेड़ी क्या डाइनर में थी, इन ग्रूब में इसे एक लड़की का नाम है एमी, हंटर भी यही था, और बहुत टाइम से उसे ही वो देख रहा था, हंटर फिर उसे अप्रोच करता है, एमी कहती है, मैरा एक बॉइफरेंड है, हंटर बोलता है, मुझे पता है, कोई भी नहीं है, अगर तुम ज़्यादा भाव नहीं खाओगी, तो मैं तुम्हारा बॉइफरेंड बन सकता हो, यह दोनों फिर डेट पर जाकर कपल बन जाते हैं, एक दिन डैनियल मूवी देखने के लिए आय हुआ वहाँ उसे फिर से कायला मिलती है, कायला उसके फ्रेंड के साथ होती है, उसे गयती है, कि तुम अपने आपको समझते गया हो, डैनियल ने जो किया, इसके रिए सौरी कहिकर और टौलेट चला जाता है, थोड़ी देर में कायला भी उसके पीछे आ जाती है, उसे पैशन से किस करकर वहाँ से चली जाती है, इसके बाद कुछ सी इंस में हम देखते हैं, कि हंटर और एमी दोनों कपल बन चुके हैं, अलग एक प्लेसे जाते हैं, मजे गरते हैं, उसी तरह से डैनियल और कायला के भी रिलेशन्शिप इंप्रूव हो रहे है, हंटर को एक दिन पता कि कायला को किसी ने जबरदस्ती किस किया, डैनियल कोई बाद उसने कहीं, हंटर ने कहा कि अगर हो मुझे मिल जाए, उसके बहुत ही बुरा हाल में करूँगा, यह डैनियल ही था तो बहुत ही डर जाता है, एक दिन डैनियल और कायला यह दोनों गाड़ी में हाय हो रहे थ वो कहती है, कि मेरी मदर को पता जल गया था, कि हंटर ड्रग सेल करता है, उसके वज़े से उसे स्कूल से भी निकाल दिया गया, उसके बाद मेरी मदर को कैंसर हुआ, वो एकी चीज चाहती थी, हंटर ड्रग सेल करना छोड़ दे, पर उसने कभी भी ऐसा नहीं किया, उसने मदर की विश कभी भी complete नहीं की और मदर की date हो गए उसे guilty महसुस होता है इसलिए हर मन्त वो पैसे छोड़ कर जाता है कायला कभी भी उसके पैसे यूज नहीं करती इसके बाद और कुछ scenes में हम देखते है कि Daniel और Hunter इनका business और भी बढ़ चुका है इनके पास पैसों से भरी हुई back जाने लग जाती है एक दिन Daniel और कायला एक दूसरे के साथ intimate भी हो जाते है next scene में हम देखते है कि रात में और दोनों game arcade आय होए थे वह हंटर एमी को भी लेकर आया Daniel और कायला ने pretend किया को एक दूसरे को नहीं जानते है हंटर और कायला एक दूसरे से बात नहीं करवाए और awkward होकर कायला वहाँ से चली गए आगे चल कर Daniel कायला को pick up करता है कायला कहती है अगर उसे पता चला तो तुम्हें वो मार डालेगा हंटर की girlfriend एमी हर रात अपने रूम से बाहर निकल कर उसे मिलने के लिए जाती थी एक दिन उसके फादर को शक चला गया और उसे रंगे हाथ पकड़ लिया यह फादर और कोई नहीं तो पूली सारजंट ही है इसके बात सारजंट हंटर को समझाने के लिए उसके शौप में आते हैं नसे कहते हैं कि चलो मेरे साथ तुम चलो एक बार के बाहर उसे वो लेकर आते हैं यहां हंटर के फादर ड्रंग होकर पड़े हुए है सारजंट हंटर को समझाते है कि तुम्हारे फादर ने पूरी लाइफ डिस्ट्राइ कर दे तुम जो भी कर रहे हो अगर तुम ऐसे ही करते रहे हैं तुम्हारे लाइफ भी बरबाद हो जाएगी तुम एक स्मार्ट लड़ के हो चाहो तो बहुत सरी अच्छी चीज़े तुम कर सकते हो हंटर कहता है कि वो लाइफ मेरे लिए नहीं है कॉलेज जाना जॉब करना यह सब चीज़े में नहीं कर सकता सार्जंट फिर उसे एक स्टोरी सुना दे सार्जंट और हंटर के फादर यह जब यंग थे तो बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स हुआ करते थे यह दोनों भी मिलकर इल्लीगल चीज़े करते थे एक दिन बड़ा ट्रबल हो गया इन पे सिरियेज चार्जेस लगने वाले थे तो हंटर के फादर ने पूरे चार्जेस खुद पर ले लिया उन्होंने सार्जंट को बचा लिया इसलिए सार्जंट ने फिर अपनी लाइफ को सही सी सुदा रहा वो Hunter के फादर को हमेशा के लिए thankful है इसलिए Hunter को help करना चाहते है पर Hunter सुनने वाला नहीं Hunter को कहते है कभी ना कभी तुम्हें जेल जाना पड़ेगा Hunter कहते है कभी भी मैं जेल नहीं जाओंगा चाहे कुछ भी हो जाए Hunter determined है इसके बाद हम देखते है कि Daniel और Kayla तब तुम करना एक दिन डैनियल हंटर से बात करते है वो कहते है कि हम जो वीड वेकर सेल करते है हमारा नेटवर्क तो बहुत ही स्टॉंग बढ़ चुका है हमें हमारे प्रॉफिट भी इंग्रीज करने पड़ेंगे मैंने और एक सप्लियर ढूण लिया है हंटर कहते है कि हमारे पास तो एक अच्छय सप्लियर है डैनियल कहते है कि नहीं अब मैं «कोकेन की बात कर रहा हूँ» हंटर यह सुनकर सप्राइस्ट होता है उसे स्टिक्ली कहता है कि यह सब नहीँ चलेगा अगर हमारे supplier को पता चला कि हम उसे double cross कर रहे है तो हमें वो मार डालेगा Daniel मानता नहीं, वो कहता है किसी को कुछ भी पता नहीं चलेगा Hunter उसे warning देता है, तुम्हें जो भी करना होगा वो तुम करो पर अगर कोई कड़बढ़ होके तुम मेरे पास रोते हुए मता न Hunter को अपनी sister Kayla के साथ उसके relationship सही करनी है वो एक रात उसे मिलने के लिए आता है वो कहता है कि तुम्हें माफ करतो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा पहला कहती है, ड्रक सेल करना छोड़ दो Hunter पहले थोड़ा सा सोच रहाता है पर इसके लिए मान जाता है जब रात आती है, तो Kayla बैक लेकर Hunter के बास आ जाती है ये दोनों ब्रदर सिस्टर अभी इस टाउन से चले जाने वाले है एक नई life start करने वाले है जब वो यहाँ पोच्छती है, तो Daniel को नोटिस करती है, Daniel ने उसे कहा था कि उसके ब्रदर को नहीं जानता वो फिगर आउट कर लेती है कि Daniel ट्रक्स सेल करता है, उसका हार्ट ब्रेक हो जाता है उसके प्लांस वो कैंसल करती है Hunter ने Daniel को कहा था कि उससे और कोई डील नहीं करने चाहिए पर Daniel मानने वाला नहीं उसके नए कोकेइन के सप्लाइर के पास वो बहुच जाता है, इस सप्लाइर उसे प्रोड़क्ट टेस्ट करने के लिए बोलता है Daniel उसे जब टेस्ट करता है, तो सप्लाइर हसने लग जाता है, वो कहता है कि तुमने अभी अभी जो लिया, बेबी फॉर्मिला था मैं तुमने कुछ भी सेल नहीं करने वाला तुमारा प्रिवेस्ट सप्लाइर बहुत ही डेंजरस आदमी है उसे अगर पता चला कि तुम यहाँ आय होए थे, तो बहुत ही बुरा होगा डैनियल के सब पैसे वो ले लेता है और उसे कुछ भी नहीं देता इवेंचली सप्लाइर को पता चली ही जाता है अब उसकी लाइफ खत्रे में है सब पैसे वगरा लेकर वहाँ से भाग जाना चाता है आज एक बड़ा तुफान आया हुआ है डैनियल हंटर के बास उसे वोन करने के लिए जाता है हंटर कहता है कि जल्दी से यहाँ से भाग जाओ कभी भी फिर से वापस मत आना और मेरे सिस्टर के बार में सोचना भी मत डैनियल कहता है कि मुझे एक बार उसे मिलना है और यहां से मैं हमेशा के लिए चला जाऊंगा डैनियल स्पीड में जा रहा था तब यह उसका एक्सिडन होता है यह वही एक्सिडन्ट है जो मूवी के फर्स में हमने दिखा है इसमें उसे ज़ादा चोट नहीं आती पैरलल में हम देखते सप्लायर यानि कि यह एक्सिडन्ट हो चुका था तो Kayla से वो मिलने पाया उस राच जो तुफान आया उसने पुरे टाउन को तेहस्नेस कर दिया Daniel को पता था कि Kayla के लिए वो सही नहीं है तो उसने कभी भी उसका पीछा नहीं किया उसके बाद वो भी इस टाउन से गायप हो गया वो कहा गया यह किसी को भी पता नहीं है यही मूवी एंड हो जाती है डैनेल की ग्रीड की वज़े से उसके बेस फ्रेंड का मर्डर हो गया एला को हमेशा के लिए उसने खो दिया यह मूवी हमें बता कर जाती है कि ग्रीड बहुत ही घटिया चीज़ है आज का वीडियो हम यही खतम करते हैं और आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवी लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिविशन आइकों दापाना भी मत भूले है हम फिर से मिलेंगे और ही ने मूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया